नमस्कार दोस्तों, आउसी के चैनल में आपका स्वागत है, आज मैं ये खुबसूरत सा लेडी शू लाई हूँ, अंगुठे वाली जूती ये दोनों पैरों में एक ही जैसा बंदा है, और बनाना बहुत आसान है और देखिये कितना खुबसूरत है ये जूती पाँच और छे नमबर फुट साइज के लिए है, देखिये कितना खुबसूरत है इसे बनाने के लिए मैंने दस नमबर की सलाई पर 51 डिजाइनर फंदे डाले हैं डिजाइनर फंदो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहां से देख लिजेगा तो मैंने 51 डिजाइनर फंदे डाले हैं, अब चलिए देखते हैं कि इसका बॉर्डर कैसे बनेगा तो हम पहले फंदे को सीधा बनेंगे, अगला फंदा हम उल्टा बनेंगे नेक्स्ट फंदा सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर उल्टा तो एक फंदा हम सीधा बुनते हुए और अगला फंदा उल्टा बुनते हुए हम पूरी लाइन कम्प्लेट कर लेंगे तो हमने एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनते हुए पहली लाइन कम्प्लेट कर ली चुकि 51 फंदे थे यानि और नमबर में फंदे थे तो पहला फंदा सीधा आया है तो लास्ट फंदा भी सीधा ही होगा अब हम आ जाते हैं रॉंग साइड में और ये हमारे बॉर्डर का दूर्जा लाइन है तो हम पहला फंदा सीधा बुनेंगे पहला फंदा हम सीधा बुनेंगे अगला फंदा उल्टा नेक्स्ट फंदा सीधा अगला फंदा उल्टा या ध्यान दिजेगा देखे ये फंदा हमारा उल्टा फंदा है तो इसे हम सीधा बुनेंगे उन अपनी और देखिए next फंदा सीधा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे उन दूसरी और देखिए next फंदा ये उल्टा है तो इसे हम सीधा बुनेंगे और अगला फंदा सीधा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे यानि सीधे पे उल्टा और उल्टे पे हमें सीधा बुनना है यह फंदा सीधा है तो इसे हम उल्टा बुनेंगे और नेक्स्ट फंदा देखे उल्टा है तो इसे हम सीधा बुनेंगे हमें एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा ही बुनना है लेकिन सीधे फंदे पे उल्टा बुनना है और उल्टे फंदे पे सीधा बुनते हुए पुरी लाइन कम्प्रीट कर लेने है तो हमने एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा बुनते हुए पुरी लाइन कम्प्रीट अब हम आयाते हैं सामने की तरफ और ये हमारे border का third line है तो देखिए पहले फंडे को हम सीधा बूनेंगे अब देखिए ये फंडा उल्टा है लेकिन हमें सीधा बूनना है next फंडा सीधा है इसे हमें उल्टा बूनना है अगला फंडा सीधा next उल्टा तो हमें एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा ही बुनना है लेकिन सीधे वाले फंदे पे उल्टा बुनना है और उल्टे वाले फंदे पे सीधा बुनना है तो ये हमारा तीसरा लाइन चलना है तो टोटल हमें 12 लाइन बनाना है तो 12 लाइन बना के मैं आपको दिखाते देखिए फ्रांस 12 लाइन कम्प्लीट हो गया है और इसके साथ ही हमारा बॉडर भी 13 लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बनेंगे 13 लाइन में हमने सभी फंदों को सीधा बनेंगे अब हम उल्टी तरफ आ जाते हैं और ये हमारा 14 लाइन है तो 14 लाइन में हम सभी फंदों को उल्टा बनेंगे 15 लाइन में हम अपना दूसरा कलर अटैश कर लेंगे और 24 फंदों को हम सीधा बनेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंद्रा, सोला, सत्रा, अठारा, उन्निस, 20, 21, 22, 23, और 24 तो 24 फंदों को हमने सीधा बन लिया 25 में फंदे को हम स्लिप करेंगे अब 26 में फंदे में देखिए 26 में फंदे में हमें यहां से बुनाई नहीं करनी है बलकि एक लाइन नीचे आ जाएंगे जो यह छेद दिखाए दे रहा है एक लाइन नीचे जो यह छेद दिखाए दे रहा है यहां हम स्लिप डालेंगे और एक सीधा फंदा बना लेंगे अब उनको अपनी ओर करेंगे फिर इसी जगह पे फिर से सलाई डालेंगे और एक और फंदा तो यह हमारे तीन फंदे हो गया फिर हम उनको अपनी ओर करेंगे यह चोथा फंदा हो जाएगा फिर इसी जगह सलाई डालेंगे और एक और सीधा फंदा बनाएंगे, तो 5 फंदे हो गया, फिर हम उन को अपनी ओर करेंगे, यह 6 फंदा हो गया, फिर हम एक और सीधा फंदा बना लेंगे, तो यह 7 फंदे हो गया, अब इसे हम गिरा देंगे, नेक्स्ट फंदे को हम स्लिप कर लेंगे, 24 फंदे हमने सीधा बुना, 25 फंदे को स्लिप किया, 26 फंदे में हमने 7 फंदे बनाएं, और 27 फंदे को स्लिप किया, अब लास्ट में हमारे पास 24 फंदे बच जाएंगे, तो इन्हें हम सीधा बुन लेंगे, तो हमने पंद्रहवा लाइन कम्प्लीट कर लिया अब हम आजाते हैं रॉंग साइड यहाँ पे 24 फंदे थे तो यहाँ तक के सभी फंदों को हम सीधा बुलेंगे एक फंदा यह हो गया और 23 फंदे सीधा बुलेंगे तो हमने 24 फंदे सीधा बुल लिया अब उनको अपनी और करेंगे यह हमारा स्लिप किया वा फंदा है इसे हम वापस स्लिप कर लेंगे अब फिर उनको दूसरी और करेंगे और इन साथ फंदों को हम सीधा बुलेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ अब फिर हम उनको अपनी और करेंगे और स्लिप किया हुआ फंदा है इसे वापस स्लिप कर लेंगे फिर उनको दूसरी और करेंगे और से सभी फंदों को हम सीधा बुलेंगे अब हम फिर सामने की तरफ आ गए और ये हमारा सत्रहवा लाइन है तो सत्रहवे लाइन में हम अपने प्राइमरी कलर के उनसे सभी फंदों को सीधा बुलेंगे सत्रहवी लाइन में हमने सभी फंदों को सीधा बुलेंगे अब रॉंग साइद में हम आ जाते हैं और ये हमारा अठारवा लाइन है तो इस लाइन में हम सभी फंदों को उल्टा बुलेंगे उन्नीसवी लाइन में हम फिर अपने सेकेंडरी कलर के उनसे बुनाई करेंगे तो पंद्रहवी लाइन में हमने 24 फंदे सीधे बुने थे अबकी उन्नीसवी लाइन में 3 फंदे अधिक यानि 24 में 3 और जोर देंगे 27 फंदे हम सीधा बुनेंगे 24 फंदे हमने 15 फंदे में सीधा बुने थे अब हम इसमें 3 फंदे और एड़ कर लेंगे 24 हो गया 25, 26 और 27 19 फंदे में हमने 27 फंदे सीधे बुन लिए 28 फंदे को हम स्लिप करेंगे फंदा इस फूल का बीच का फंदा है इसी पे वापस हमें फूल बनाना है तो क्या करेंगे देखिए अब हमें इसलाइ पे जो फंदा है एक हुआ, उनको अपनी उर करेंगे, यह दूसरा फंदा हो गया, फिर इसी जगह पे स्राई डालेंगे, और एक तीसरा फंदा बनाएंगे, तीन, यह चार, पाँच, छे, साथ. नेक्स फंदे को स्लिप करेंगे, लास्ट में 27 फंदे बचे हैं, तो इन्हें हम सीधा बन लेंगे. अब हम आजाते हैं रॉंग साइड में और इस लाइन में हम सभी फंदों को सीधा बनेंगे जो ये बीच के दो फंदे स्लिप किये गए है उन्हें हम वापस स्लिप कर लेंगे और शेज सभी फंदों को सीधा बनेंगे 27 फंदों को हमने सीधा बन लिया उनको अपनी ओर करेंगे और ये देखेए slip किया हुआ है ये से वापस लिप करेंगे उन दूसरी ओर बीच के 7 फंदों को फूलक वाले 7 फंदों को हम सीधा बनेंगे अब वापस उनको हम अपनी ओर करेंगे और स्लिप किये हुए फंदे को स्लिप कर लेंगे अब फिर उन दूसरी ओर शेज सभी फंदो को हम सीधा बुलेंगे अब फिर हम अपने प्राइमरी कलर के उन से सभी फंदो को सीधा बुलेंगे अब हम रॉंग साइड में है तो सभी फंदो को उल्टा बुलेंगे तो हमने सभी फंदो को उल्टा बुल लिया अब हम फिर आ जाते हैं सामने की तरफ और अब हम फिर डिजाइन बनाएंगे पहले हमने 24 फंदा सीधा बुना था 25 फंदे को स्लिप किया था और 26 फंदे पे डिजाइन बनाया था दूस्ते डिजाइन बनाते समय हमने 27 फंदा सीधा बुना था 28 फंदे को स्लिप किया था और 29 फंदे पे डिजाइन बनाया था यानि 3 फंदा हमने एड कर लिया अब की हम 30 फंदा सीधा बुने के बात था 32 फंदे को स्लिप करेंगे और 32 फंदे पे डिजाइन बनाएंगे यानि हर डिजाइन पे हम 3-3 फंदा बढ़ाते जाएंगे यहाँ पे 24 पे बनाया फिर 27 पे बनाया और इस बार हम 30 फंदे पे बनाएंगे तो हमने 2 डिजाइन कंप्लीट कर लिया है और हमें 6 डिजाइन बनाना है तो 6 डिजाइन बनाके मैं आपको दिखाते हूँ तो देखिए फ्रेंट्स मैंने 6 डिजाइन कंप्लीट कर लिया है एक, दो, तीन, चार, पाँच, और छे और टोटल लाइन हो गया है 36 12 लाइन का हमने बार्डर बनाया था 2 लाइन प्लेन बुना था यानि आगे से सभी फंदे सीधे और पीछे से सभी फंदे उल्टे फिर 4 चार लाइन का ये डिजाइन तो 24 लाइन ये हुए 6 डिजाइन बना है तो 24 लाइन ये हुए यानि टोटल 36 लाइन ये जूती 5 और 6 नमबर पैर के लिए है यदि आपको 7 नमबर फुट साइज के लिए बनाना हो तो आप एक डिजाइन और बनाएंगे यानि 4 लाइन और तो मैंने 6 डिजाइन पूरा कर लिया है अब इस सेकेंडरी कलर का हमें कोई काम नहीं है तो इसे हम काट देंगे और गाठ लगा देंगे ये हमारा 37 लाइन है और सामने से तो हम सब भी फंदो को उल्टा बुनेंगे पूरी लाइन हम उल्टा बुन लेंगे तो हमने सब भी फंदो को उल्टा बुन लिया अब हम रॉंग साइड में आ जाएंगे रॉंग साइड से भी हम सब भी फंदो को उल्टा बुन लेंगे तो हमने रॉंग साइड से भी सब भी फंदे उल्टे बुन लिया अब हम फिर सामने की तरफ हैं तो इस लाइन में भी हम सब भी फंदो को उल्टा बुनेंगे रॉंग साइड से भी हम सब भी फंदो को उल्टा ही बुन लेंगे तो देखिए फ्रैंस चार लाइन बुनने से ये दो उल्टे फंदो की धारियां आ गए हैं अब हम इन फंदो को दो भागों में बाटेंगे तो 87 फंदे हैं 51 फंदे से हमने शुरू किया था और एक डिजाइन में 6 फंदे बढ़ रहा है तो 36 फंदे बढ़ गया है तो 51 और 36 87 हो गया है तो 87 फंदे को हम दो भागों में बाटेंगे तो एक साइड में 43 हो जाएगा और दूसरी साइड में 44 हो जाएगा तो हम किसी भी साइड में 43 और किसी भी साइड में 44 फंदे रख सकते हैं तो अब हम 43 फंदो को उल्टा बुनेंगे सिर्फ हमें 43 फंदो को ही उल्टा बुनना है तो हमने 43 फंदों को उल्टा बुन दिया, अब हमें यहीं से वापस चर्ण कर लेना है, वापस हम आ जाएंगे और फिर इन 43 फंदों को वापस हम उल्टा बुन कर ही लाइन कम्प्लीट कर लेंगे, अब हमें सिर्फ इन ही 43 फंदों को, जहां से हमने यहां से हम वापस आ गए हैं, तो सिर्फ इन ही 43 फंदों को हमें बुनना है, देखिए तीन धारी यह कम्प्लीट हो गई है, और दस धारी कम्प्लीट होने तक हमें बुनना है, तो दस धारी कम्प्लीट करके मैं आपको सिर्फ 43 फंदों को बुनते हुए देखिए एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ तो टोटल हो गए दस लाइन अब हम आ जाते हैं रॉंग साइड में अब हम इन सारे फंदों को बाइंड आफ करेंगे तो दो दो फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो काएक कर लेंगे फिर इस फंदे को हम बाइंश लाइं में चारा लेंगे फिर दो फंदों को हम एक साथ लेंगे उल्टा बुनते हुए दो काएक फिर इसे बाइंश लाइं में चारा लेंगे अब फिर दो फंदों को एक सर लेंगे उल्टा बुनते हुए दो का एक इस तरह करते हुए हम सारे फंदों को बाइंड आफ कर लेंगे हाथ नहम बहुत धीला रखेंगे नहीं बहुत ताइट एक नार्मल वे में हम सारे फंदों को बाइंड आफ कर लेंगे तो देखिए फ्रेंस हमने सारे फंदे को बाइंड आफ कर दिये अब हम धागे को थोड़ा सा लंबा रखेंगे क्योंकि हमें सिलाई करनी है और फिर इस फंदे से इस धागे को हम ऐसे निकाल लेंगे अब हम इसको यहीं छोड़ेंगे हमने एक तरफ की एक तरफ का पाट पूरा कर दिया है अब हम ऐसे ही अब हम इधर भी दस लाइन बनाएंगे दो लाइन हमारा बना हुआ है और हम यहां धागा लगाएंगे यहां से हमने धागा निकाला गाठ लगा लेंगे और बची हुए 44 फंदो को 44 स्टीचेश जो हमारे बचे हुए है उन्हें हम दोनों तरफ से उल्टा बुनते हुए आठ धारी त्यार करेंगे दो धारी हमारा है आठ धारी और त्यार करेंगे तो हमारा ये दस लाइन कम्प्लीट हो जाएगा उल्टे फंदो की दस धारी बन जाएगे तो हम इतना बना के फिर आपको दिखाते है देखिए फ्यार्ण्स दूसरे साइड भी दस लाइन कम्प्लीट हो चुका है दो लाइन ये कमबाइन वाला और उसके उपर आठ लाइन यहां से अलग होने के बाद देखिए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, और दस और अब हम रॉंग साइड में आ जाते हैं तो रॉंग साइड में आके हम सारे फंदो को बाइंड आफ करतेंगे दो-दो फंदो को लेते जाएंगे और एक साथ लेते हुए उल्टा बनेंगे फिर इस फंदे को भी बाइंस लाई में चरहा देंगे एक और फंदा लेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे उल्टा बनते हुए दो का एक इसी तरह करते हुए हम सारे फंदे बाइंड आफ कर लेंगे देखिए फ्रांस मैंने सारे फंदो को बाइंड आफ कर दिया अब धागे को थोड़ा सा लंबा काटेंगे और इस फंदे से धागे को निकाल लेंगे काइट कर लेंगे अब देखिए हमारा जूती त्यार हो गया है हमारा जूती त्यार हो गया है अब हम हमें इसकी सिलाई करना है अब यहां से हमें सिलाई करते हुए यहां तक आना है तोड़ी दूर हम इसे छोड़ देंगे सिलाई चाहे हम सीधी तरब से चाहे उल्टी तरब से दोनों किसी भी तरब से कर सकते हैं सबसे पहले हम इसे पक्का करेंगे एक दू बार सिल के उसके बाद दिखिए यह उल्टे फंदे हमें दिख रहा है हुआा है झाल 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 िाल झाल ते यहां तक हम सिलाई करेंगे यहां उंगलीों के पास थोड़ी दूर देखिए फ्रेंस हमने यहां तक की सिलाई कर लिए अब यह जो धागा हमने छोड़ा था इसमें हम सुई डालेंगे तो हमने सुई में धागा डाल लिया अब हम इसको फोल्ड करेंगे ऐसे और फिर थोड़ी दूर ऐसे छोड़के नहीं तो नोक निकल जाएगा ऐसे और उसके बाद सिल देंगे यहां से सिलते हुए यहां से सिलते हुए दूसरी तरफ निकल जाएगे से निकलूसरी दुए थे बाद से और लाद सिलते प्राद से जाएगे विंग मास Tatoo विंग मास झाल झाल अब हम इसको सीधा कर देंगे तो देखिए फ्रैंस कुपसूरा सी जूती बनके तयार है छे नमबर पैर के दिए छे फुल बनाएंगे पांच और छे नमबर पैर के दिए छे फुल बनाएंगे और साथ और आठ नमबर के लिए साथ फुल बनाएंगे बाकि हम स्यम करेंगे तो देखिए friends जूति बनके त्यार है आशा है आपको पसंद आए होगा तो यदि आपको मेरा ये जूति रिजाइन पसंद आए हो पताने का तरीका पसंद आए हो तो प्रीज प्रीज इसे लाइक करें अपने friends और family में शेयर करें thanks for watching